अगर आप पार्लर जाकर ढेरों रुपए खर्च करके HAIR SPA करवाने वाले हैं ना, तो आप करवाइए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पर उससे पहले एक बार इस HAIR MASK को ज़रूर ट्राई करके देखना। हो सकता है इसे यूज़ करने के बाद आपके ढेरों रुपए बच जाएं। तो इस वीडियो को आप पूरे ध्यान से देखें, आपको बनाने का तरीका बताऊंगी, इसे लगाने का तरीका बताऊंगी और इसे वॉश करने के बाद का रिजल्ट भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो आपने सबसे पहले एक फ्रेश एलोवेरा लीफ लेनी है, उसे इस तरह से आप रख देना ताकि इसका यहाँ से सारा येलो लिक्विड निकल जाए। और ये लीफ मैंने जेल निकालने के लिए तैयार करके ऑलरेडी रखी हुई थी। अगर आप एलोवेरा जेल को अपने बालों में किसी न किसी रूप में लगाते रहते हो तो इससे आपके बाल हमेशा हेल्दी रहेंगे, आपके बालों का टेक्सचर काफ़ी इंप्रूव हो जाएगा। और अगर आपके बालों की ग्रोथ रुकी हुई है, तेज़ी से बढ़ते नहीं हैं, तो आप एलोवेरा जेल का अगर रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपके बालों की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी, आपके बालों में बाउंस आ जाएगा। और कई बार तो हम जब बालों को वॉश करते हैं, बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, फ्रिजी हो जाते हैं, तो एलोवेरा जेल का अगर आप मास्क लगाएंगे तो आपके बाल कभी भी ड्राई एंड फ्रिजी नहीं होंगे, बालों में स्मूथनेस रहेगी। इसके अलावा मैंने एलोवेरा जेल के और भी मास्क शेयर किए हैं, आप जिसके लिए भी कंफर्टेबल हो आप वही यूज़ कर सकते हैं और उनके लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाकर ज़रूर चेक करना। अगर आपके मन में ये सवाल आ रहा है कि हम मार्केट वाली एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं, तो इसके लिए आप प्लांट वाली ही एलोवेरा जेल यूज़ करें। अगर आपके पास प्लांट नहीं है तभी आप मार्केट वाली जेल यूज़ करें। अब इस जेल को हमने ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। हो सकता है कि इसे लगाने के बाद इसके कुछ ग्रैनुअल्स आपके बालों में अटक जाएं, पर जैसे ही बाल सूखेंगे आप कॉम करोगे वो सारे निकल जाएंगे। अब इसमें हमने दो चम्मच दही डालनी है। ये हमारी स्कैल्प को अच्छे से क्लीन करने में हेल्प करती है और साथ में अगर आपके बालों में डैंड्रफ रहती है तो आप उससे भी छुटकारा पा सकते हैं। और इसके साथ साथ आपके बालों को ये सॉफ्ट बनाती है, हेल्दी बनाती है और बालों की ग्रोथ अच्छी करती है। अब इसमें डालना है एक चम्मच शहद। शहद हमारे बालों में नेचुरल मॉइस्चर को बनाए रखता है, साथ में ये डीप Conditioning में भी हेल्प करता है, बालों में शाइन लाता है। अब इन तीनों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपने जब भी ये मास्क लगाना है उससे पहले आप रात को ऑयलिंग ज़रूर कर लें। अगर रात को ऑयलिंग नहीं कर पाई हैं तो आप सुबह कर लें और ऑयलिंग के दो घंटों के बाद आप इस मास्क को लगा लें। अब इसे मैंने एक विस्कर की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये हमारा HAIR MASK बनकर रेडी है। अब आपने इसे कैसे लगाना है, ये बहुत ज़्यादा रनिंग कंसिस्टेंसी में है तो इसे आप एक बॉटल में डाल लें। मैंने यहाँ पर एक बॉटल ली है और इसके कैप में ऑलरेडी होल है। आप कोई भी वाटर बॉटल ले सकते हैं और उसके कैप में होल करके उस बॉटल में फिल कर लें और फिर उस बॉटल की हेल्प से अपने बालों में लगाएंगे तो इधर उधर बिखरेगा भी नहीं। इस मास्क को लगाने के बाद जो आपको रिजल्ट मिलेगा ना, कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर शेयर करना, क्योंकि ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं जो कि सबसे पहले जाकर कमेंट्स पढ़ते हैं और अगर अच्छा रिजल्ट होता है तभी वो ट्राई करते हैं। तो आप अपना रिजल्ट कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करना और अगर वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना। तो अब मैं बताती हूँ इसे आपने कैसे लगाना है। सबसे पहले अपने बालों को अच्छे से सुलझा लें। मैंने रात को ऑयलिंग कर ली थी और सुबह मैंने इस मास्क को अपने बालों में लगाया है।
कभी भी कोई मास्क लगाना हो ना तो सबसे पहले अपने बालों को सुलझाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बाद में उलझन हो जाती है बालों में और हेयर फॉल ज़्यादा होता है। और ये देखिए बॉटल की हेल्प से ये कितना ईजिली लग पा रहा है। तो इस तरह से आपने इसे पूरे बालों में लगा लेना है। पूरी स्कैल्प में लगाने के साथ साथ बालों के टिप्स में भी इसे ज़रूर लगाएँ और इसे लगाने के बाद एक बन बना लें, फिर बालों को शावर कैप से कवर ज़रूर करें, क्योंकि जब हम बालों को कवर करते हैं तो हमारी स्कैल्प में से हीट निकलती है, जिससे ये मास्क बालों में अच्छे से पेनिट्रेट हो जाता है। फिर इसे आपने एक घंटा बालों में लगा कर रखना है और उसके बाद बालों को शैम्पू से वॉश कर देना है। और जब मैंने बालों को शैम्पू से वॉश किया तो मुझे इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। अगर आपके बाल भी ज़्यादा बैड कंडीशन में नहीं है तो फर्स्ट एप्लीकेशन में ही आपको भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर ज़्यादा डैमेज्ड हेयर है तो इसे हफ्ते में दो बार ज़रूर लगाएं।